नमस्कार दोस्तों, जय श्री राम, जय श्री राधे कृष्णा, हर हर महादेव। मैं ज्योतिषाचार्य अनुज Jaimini आप सभी का हार्दिक स्वागत करता हूं। सनातन धर्म रहस्य यूट्यूब चैनल में आप सभी का स्वागत है। मित्रों, एक प्रश्न हमारे पास आया है कि क्या विवाह में गण मिलान करना वर वधू के लिए आवश्यक है या नहीं। तो मित्रों, आज इसी पर हम बात करेंगे, परंतु उससे पहले हम एक विषय पर एक और बात करेंगे। वो ये है कि वृंदावन के गणमान्य प्रसिद्ध संत हैं, जिन्होंने जिनके सामने ये प्रश्न आया था कि यही जो मैं आपको बता रहा हूं कि क्या विवाह के समय गण मिलान करना आवश्यक है, तो उन्होंने क्या उत्तर दिया। हम उनकी प्राइवेसी बना के रख रहे हैं, उनका मान मर्दन करना हमारा कोई लक्ष्य नहीं है। उनके भक्तों को शायद बुरी बुरा लग सकता है, इसीलिए हम नाम नहीं ले रहे, परंतु शास्त्रीय पक्ष रखना आवश्यक है। <clears throat> मित्रों, जो उत्तर उनकी तरफ से आया वो ये है, मैं बता देता हूं। <clears throat> चाहो तो आप उनका मैं लिंक दे दूंगा, जो व्हाट्सएप पे जुड़े हैं, फेसबुक पर जुड़े हैं, मैं लिंक डाल दूंगा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, आप देख भी सकते हो। मित्रों, वो ये बोले कि गण मिलान करना विवाह के लिए आवश्यक नहीं, मन मिलान करना आवश्यक है, तत्पश्चात भगवान नाम जप करना श्रेष्ठकर है, वही उचित है, गण मिलान करना जरूरी नहीं है। मित्रों, दरअसल ऐसी जो अशास्त्रीय बात ही उनके ज्ञान की पोल खोल देते हैं, देती है। मैं उनके ज्ञान को चुनौती नहीं दे रहा। शास्त्र अध्ययन कितना किया है कितना नहीं, ये मैं इसीलिए बोल रहा हूं क्योंकि ये उनका विषय नहीं है। ये प्रश्नकर्ता को भी मैं मूर्ख नहीं कहना चाहता, उनकी नादानी समझता हूं कि ये प्रश्न बिल्कुल वैसे ही उनसे करा जा करके, जैसे कि एक डेंटिस्ट के पास में आप अपनी सर जो है पेट की सर्जरी का रोग निवारण हेतु लेकर के जाएं। डेंटिस्ट से आप कहें कि मेरे पेट में दर्द है, मेरे दर्द का इलाज बताओ। या पशुओं के डॉक्टर से आप ये कहो कि भाई आप कोई मनुष्य कि मेरे बेटे का इलाज कराओ या मेरा इलाज करो। मैं यहाँ संतों को पशु नहीं कह रहा, ये गलत मत ले जाना। बाप विषय पर आते हैं, मैं एक उदाहरण दे रहा था। ये शास्त्रीय बात है, गण मिलान करना एक ज्योतिष का एक इंपॉर्टेंट चैप्टर है।
ये पंचांग में है। यदि ये गलत है, गण मिलान करना जरूरी नहीं है, तो पंचांग में मेंशन क्यों किया हुआ है? ये मुहूर्त चिंतामणि में वर्णन क्यों किया गया है? हमारे शास्त्र में क्यों वर्णन है? ज्योतिष वेद का मुख्य अंग है और ज्योतिष भगवान शिव का नेत्र कहा गया है। तो या तो ये इस चीज को आप यूनिवर्सिटी में बंद करा दीजिए, ठीक है। अब ऐसे कहा जाए कुतर्क तो किया जा सकता है, विवाह के लिए गण मिलान करना नहीं, मन मिलान से ही काम चलता है, तो फिर पति वर वधू के लिए विवाह करने की क्या आवश्यकता है? वैसे ही रह जाओ, ठीक है। और फिर उसके लिए शादी में खर्चा करने की क्या आवश्यकता है? बिना खर्चे के ही काम चल जाए, ठीक है। दूसरी बात, ये गीता में भगवान श्री कृष्ण ने क्या कहा है वो भी एक विचार करने लायक है। गौरतलब है, जो संत हैं वो वैष्णव हैं। मैं स्वयं वैष्णव परंपरा को मानता हूं, सम्मान करता हूं। कोई ये ना समझे कि मैं वैष्णव हूं और वैष्णव निंदा कर रहा हूं, कोई इस बात को ना समझे। तो गीता का जो है, भगवान ने क्या कहा गीता में, यह शास्त्र विधि मुत्सृज्य वर्तते काम कारता न स सिद्धिम वाप्नोति न सुखम न पराम गतिम। अर्थात जो शास्त्र विधि का त्याग करके मन माना आचरण करता है उसे न सिद्धि मिलती है, न सुख मिलता है, न ही परम गति मिलती है। ये वचन स्वयं भगवान श्री कृष्ण का है और <clears throat> भगवान नाम की जो महिमा है उसका हम निरादर भी नहीं कर रहे, वो भी अत्यंत आवश्यक है। परंतु स्वयं भगवान की इस आज्ञा की अवहेलना करने वाले कहाँ ठहरते हैं, उनका क्या हाल होगा, ये स्वयं जान लीजिए। मलूक पीठ के जो आचार्य महाराज जी हैं, <clears throat> rajenderdasji maharaj, वो परम विद्वान हैं। और अन्य जो जिधर से शंकराचार्य महाभाग, पुरी पीठाधीश्वर, चारों पीठों पर आसीन, वो ज्योतिष को क्या मानते हैं? वर मिलान, वर, वर के वधु के लिए गण मिलान को क्या मानते हैं, क्या नहीं मानते, उनसे पूछा जाए, ठीक है। तो ये किसी सन्यासी का नहीं, ये ज्योतिषी का विषय है। तो प्रश्नकर्ताओं से निवेदन है कि आप ज्योतिष, ज्योतिषी से पूछिए, ज्योतिष के आचार्य से पूछिए कि गण मिलान करना क्यों जरूरी है, वो बताएँगे आपको।
<clears throat> तो मित्रों, वर वर वधु के गण मिलान के लिए <clears throat> कई चीजों का पर देख, देखा जाना परम आवश्यक है। गण मिलान, लगन मिलान, कुंडली में नवंश देखना और सप्तमेश को चेक करना ये परम आवश्यक है। स्वभाव और ग्रह मैत्री भी देखना आवश्यक है। इनके अभाव में मित्रों विवाह का निभना मुश्किल है। निन्यानवे परसेंट जो तलाक केस आते हैं वो ज्यादातर ऐसे ही आते हैं जो जिनमें लगन की शुद्धता नहीं देखी गई, मुहूर्त नहीं देखा गया शादी का, और जो है गण मिलान नहीं किए गए। कई बार देखा गया गण मिलान करने के पश्चात भी डिवोर्स हो जाता है, तो वहां पर विवाह का मुहूर्त ठीक नहीं होता, कोई ना कोई गड़बड़ होती है मित्रों, वहां पर कहीं सप्तमेश गड़बड़ होगा। तो मित्रों, हमारा संत से किसी से दुर्भावना नहीं है, हम उन महाराज जी का निरादर नहीं करना चाहते, इसीलिए हमने उनका नाम गुप्त रखा है। परंतु ऐसी आशा करते हैं कि जरा शास्त्रों के अनुकूल हमने उनका नाम गुप्त रखा है, परंतु ऐसी आशा करते हैं कि जरा शास्त्रों के अनुकूल बोलें। यदि आपको नहीं पता तो आप उस प्रश्न को टाल भी सकते थे महाराज जी के मुझे नहीं पता, आप किसी ज्योतिषकर्ता से पूछिए, उसमें आपका कोई निरादर नहीं होने वाला, आपकी महिमा नहीं गिरने वाली। परंतु अपनी छवि को बनाने के लिए और ज्यादा बड़ा दिखाने के लिए ऐसा अशास्त्रीय वक्तव्य से हमें घोर निराशा हुई और हम अपेक्षा करते हैं कि ऐसे अशास्त्रीय वक्त का वक्त जो है वक्तव्य है कि आप अवहेलना करेंगे, दोबारा नहीं करेंगे। जय श्री राम, जय श्री राधे कृष्णा, हर महादेव।